निधोली रोड स्थित सेंट पॉल स्कूल का स्टाफ धरने पर बैठ गया। स्टाफ से मिली जानकारी के अनुसार स्टाफ को पिछले सात महीनों से तनख्वाह नहीं मिल रही, इसलिए सेंट पॉल स्कूल का स्टाफ धरने पर बैठा हुआ है। स्टाफ ने जब स्कूल के प्रबंधक से बात की तो प्रबंधक ने धमकी देते हुए कहा कि तुम्हारे बच्चों को भूखा मार देंगे अगर तुम धरने से नहीं हटे। ऐसे में स्कूल का स्टाफ करे तो क्या करे?
टीचरों की समस्या देख बच्चे भी उतर उनके समर्थन में और बच्चों ने कहा कि अगर टीचरों का वेतन नहीं दिया जाए तो हमारी भी फीस हमें वापस की जाए। वहीं बच्चों ने यह भी बताया कि टीचरों का मुंह का निवाला छीन प्रबंधक ने होटल बनाने के लिए खरीदी लाखों की जमीन। इनकी मांगे हैं पूर्व वेतन, मई से नवंबर तक का बकाया पूर्व भुगतान, नियुक्ति पत्र, पीएफ काटा जाए, स्कूल के बाद अतिरिक्त समय नहीं दिया जाएगा, वेतन भुगतान महीने की पाँच तारीख तक किया जाए, चौदह आक्रामक अवकाश एवं चिकित्सा अवकाश दिया जाए, आकस्मिक अवकाश के मध्य अवकाश दिवस अवकाश में शामिल ना हो, बचे आकस्मिक अवकाश का पूर्व भुगतान, वेतन वृद्धि निश्चित मानक के अनुसार।